पीम मोधी कई बार अपने भाष्टों में पूर पीम जवाला नहरू की आलोचनाई करते हुई दिखाई देते हैं। अभी हाली में पीम मोधी ने संसद में पूर पीम नहरू को लेकर यहां तक कह दिया था कि नहरू भारतियों को आलसी और कम अकल वाला मानते थे। जिसे लेकर अप शरत पवार ने पीम मोधी पर तंच कसा है और पीम मोधी के ब्यान को गलत साबित किया है। साथ ही उन्होंने देश के पहले प्रधान मंतरी जवाहल लाल नहरू और सम्विधान के प्रमुक वास्तुकार बाबा साहिव अंबेटकर को निशाना बनाये जाने की आलोचना की। उन्होंने कहा कि दो दिन पहले संसद में हमने पिम मोधी का भाशन सुना, पूरे भाशन में उन्होंने पंडित जवाहल लाल नहरू की आलोचना की और उन पर हमला किया। जिन्होंने आजादी से पहले 6-7 साल जेल में बिताये थे, आजादी के बाद उन्होंने डॉक्टर अंबेटकर को साथ लेकर एक लोगतांत्रिक देश का निर्मार किया। पाकिस्तान, श्रीलंका और बांगलादेश जैसे कुछ देशों में जो इस्तिती बनी हुई है, उससे बचने के लिए ये सुनिशित करने की जरूरत है कि जिससे समविधान ने हमें मौलिक अधिकार दिये हैं, उसका संरक्षन किया जाए। ड्यूबी लाइब की रिपोर्ट